अज़ाइब कर दो दोस्तों आज हम सिखेंगे कि ऑटोगेड में वीपोर्ट को किस तरह से जनरेट किया जाता है तो वीपोर्ट का इस्तिमाल आप लेयाउट स्पेस में कर सकते हैं अटोगेड में दो तरह से काम किया जाता है उसमें पहला है मॉडल स्पेस और दूसरा है लेयाउट या उसे पेपल स्पेस भी का जाता है तो पेपल स्पेस में वीपोर्ट का इस्तिमाल किया जाता है हमारा topic है how to create viewport and types of viewport तो viewport छे तरह से generate किये जाते हैं उसमें पहला है single viewport, two viewport, three viewport, four viewport, polygonal viewport और last option है object viewport तो object viewport में आप circle से बने वे object को आप viewport में convert कर सकते हैं उसी तरह polyline से बने वे object को आप viewport में convert कर सकते हैं और उसी तरह किसी भी rectangle से बने वे object को आप viewport में convert कर सकते हैं तो दोस्तों देखते हैं viewport को किस तरह से generate किया जाता है वीपोर्ट को generate करने के लिए आपको layout tab में जाना होगा तो यहाँ पे देखें model space नीचे की तरफ और दूसरा layout space तो layout space में आभी मैं currently हूँ तो layout space में जाने के बाद उपर की तरफ menu में आपको जाना होगा तो मैं view menu में जाता हूँ तो उपर की तरफ और वीव वीव में जाने के बाद वीव पोर्ट तो वीव पोर्ट में देखिए यह option है उसमें पहला option हम देखेंगे स्क्रीन पर से एक आप लेन एक आप लिदो मालना है तो बीदो क्रेट होने के बाद लेगा आपका इस तरल वीव पोर्ट तरु फिर से इस तरह दुसरा से किस तरह से तो फिर से में लाउन गाकि Two Viewinterpret आप दो तरह से जन्रेट कर सकते हैं आप नीचे की तरह की ओप्शन धेख सकते हैं अर्ड़न्टील और की अब जेनरेट हो जाएंगे उसी तरह फिर से मैं इंकर करता हो दो यह पिस in आंड करीफ से वही ऑप्शन और 3 viewport नहां में click करता हो देखिए first point और second point तो देखिए इस तरह से आपके तीन वीवूट जनुरेट हो गये हैं तीन वीवूट जन्रेरेट करने के टैम भी आप अलग-अलग तरह से विव जनरेट कर सकते हैं जैसे के horizontal तरह से इसको डिलीट करता हूं उसके बाद देखिए विउव में जाने के बाद विव पोड और फिर विव पोड में देखिए फ्रस्ट पॉइंट और सेकेंड पॉइंट तो इस तरह से आपके चार विव पोड जनरेट कर सकते हैं तो दोस्तों आभी हम देखेंगे कि ऑलिगोनल वीवोट को किस तरह से जन्रेट किया जाता है सो फिलाल देखिए यह दो वीवोट है उसको मैं बाहर की तरह भी देखिए इस तरह से मूग करता हूँ और यहाँ पर मैं आपको जन्रेट करकी बता suspects fold Polygonal Viewport के लिए ञाए फरसे मैं view में जाने के बाद वूपोड और बेखिए यहाँ पर अप्शन तो को मैं क्लिक किया उसके बाद यहाँ पर देखिए polyline की तरह आपको कोई भी एक शेप इस तरह से ड्रॉक करना है कि एंड पॉइंटे महिं पंट लेते हो इंटेटर करता हो cryetera करने से देखिए पोलियंट सेट में आपका विऊपोत क्यार हुआ मित्तिक इस तरह से कर सकते हैं इस तरह से मैं कर रहा हूँ इस जाग बीनिदding की मतदर से आप इस्ट येश कर सकते हैं कि देखिए इस तरह से कम जयदा आप इस पॉइंट को कर सकते तो यह हमारा हो गया पॉलीगोनल व्यूपोर्ट उती तरह हम देखेंगे अभी हम ऑब्जेक्ट से किस तरह से व्यूपोर्ट जेनरेट किये जाता है तो उसके लिए सबसे पहले आपको ऑब्जेक्ट ड्रा करन चार घ्राम थे किस तरह से करनेख ऑब्जेक्ट ड्रॉट कि अधिया और फीलेट कमांड से कहिए इस चाहरिक जोंड को तो देखिए ये cərkul हमारा viewport में generator हो गया उसी तरह देखिए इस object को भी हम वीवport में generate करेंगे उसके लिए view viewport object और इसको मैं select करता हो तो देखिए ये हमारे rectangle ग्लाइन वीवport में generate हो गया उसी तरह देखिए ये जो polyline से बना हुआ object है उसको भी हम convert करेंगे वीवट में तो इसके लिए वीव वीवट औबजेक्ट तो ये इस तरह से ये भी हमारा आपजेक्ट वीवट में convert हो गया तो दोस्तों अभी हम देखेंगे कि वीवट को कमांड की मदद से किस तरह से जीन्रेट करते तो देखिये आपके स्क्रаете स्क्राइब करता हो ये ठीड़ करता हूँ जरू के हखित करता हूँ इस तरह से टेबल ओपन होगा उसमें पहला उप्शेन है खी नीव भीवट तो निव forty में Demi के बाद यहां पे single viewport उसके बाद two vertical two horizontal उसी ज़रा three right left above below उसके बाद three vertical three horizontal और four तो इस में से कोई भी option of select करके वीपोर्ट को generate कर सकते हैं तो देखिए मैं three vertical को select करता हूँ या three horizontal लेता हूँ उसके बाद okay करता हूँ और यहां पे एक विंडोर करता हूँ देखिए इस तरह से हमारे three horizontal विवपोर्ट जन्रेट हो गए तो इस तरह से यह पहले कमांड के मदद से आप इस तरह से कर सकते हैं उसके बाद को option देखिए माइनस विवपोर्ट या में टाइप करता हूँ माइनस विवपोर्ट और इंटर करता हूँ तो इसमें देखिए जो पहला मैंने बताया था विव में जाने के बाद विवपोर्ट उस तरह से देखिए यह फॉर्मेट ओपन होगा उसमें नीचे की तरफ आपको दिया हुआए पॉलीगनल विव यहार टूएपोर्ट्ट्ट्रीव प्रुवन फॉर्मेट जैसे कि मैं फविवपोर्ट्ट्ट को नीचे के तरफ छील पर सेलेक करता हूँ और यह पे एक विंडॉनओड रो करता हूँ तो देखिए फोर विववो इस्दरा से डॉआऊ हुए उसी तरह म कमांड रिपीट हो जाएगा उसमें देखिए मैं त्री वीपोड लेता हूँ त्री को नीचे की तरफ क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आपके पास आप्शन मिलेगे होरिजन्टल वर्डिकल अब और तो कोई भी आप्शन आप सेलेक्ट कर सकते है होरिजन्टल का मैं होरिजन्टल त्री वीपोड जनरेट हो गए तो इस तरह से आप वीपोड को जनरेट कर सकते हैं अगले वीडियो में हम देखेंगे कि वीपोड को स्केल किस तरह से किया जाता है और उसको लॉक किस तरह से किया जाता है तो इसी तरह दोस्तों आप हमारे आगे की वीडियो देखते रहे और हमारे चाइनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और दोस्तों हमारे वीडियो देखने से आपको कुछ नया इंफॉर्मिशन मिलता है या नया कुछ सिखने को मिलता है तो आप वीडियो को शेर और लाइक जरूर कीजिए